दुनिया में मज़ेदार चीज़ों की लिस्ट तो बहुत ही लंबी होंगी, लेकिन ये टॉप पर आएंगे। crispy crunchy keema ke samosa, वो भी हम Malegaon style में बनाएंगे। बहुत ही tasty, बहुत ही यम्मी, वाव, बहुत ही tasty बने थे ये। तो आप ये रेसिपी Iftar के लिए ज़रूर बनाइए, आपकी फैमिली को ये बहुत पसंद आएंगी। तो इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है 250 ग्राम मटन का कीमा। तो यहाँ पर आपको मशीन का कीमा ले लेना है और इसे हमने एक कढ़ाई में ले लिया है। कढ़ाई को हमने गरम कर लिया है, गैस पे रख दिया है। इसमें थोड़ा पानी ऐड किया हमने keema में। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून। इसके बाद हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच और इसे मिक्स कर लेंगे और इसे पकने देंगे हम। तो इसे हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। इसमें हम हरी मिर्च और लहसुन कुटा हुआ ऐड करेंगे। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें ग्रीन चिल्ली डाल सकते हैं। और यहाँ पर अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर दी हमने 1 चम्मच और इसे मिक्स कर लिया। अब हमने यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर दिया हाफ़ टी स्पून। तो अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर चाट मसाला ऐड कर दिया हमने 1 टीस्पून। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे मिक्स करते जाएंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है यहाँ पर। तो ये देखिए Malegaon style में हम बना रहे हैं, बहुत ही tasty बना था ये samosa, Malegaon की याद आ गई थी। तो यहाँ पर हमने इसका पानी सुखा लेना है और ये देखिए अच्छी तरह से इसका पानी सुखा लिया है, ये सॉफ्ट भी हो गया है। आप चेक कर लेना, ये बहुत ही जल्दी गल जाता है। तो इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अक्खा धनिया जो आता है ना, उसे हमने दरदरा सा कूट लिया है और वो हमने आधा छोटा चम्मच ऐड किया है, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे हम। तो ये देखिए इसे हमने दरदरा सा कूट लिया था, अब ये ऐड कर देंगे और अभी ये ठंडा हो रहा है। तो हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बंद कर देना है। और ये देखिए अब हमने इसे साइड में रख लिया है। अब हम इसमें एक मुट्ठी कोतमीर पुदीना बारीक कटा हुआ धोकर ऐड करेंगे हम। और यहाँ पर प्याज बारीक चॉप करके ले ली हमने, यहाँ 3 मीडियम साइज़ प्याज। इस तरह से इसका पानी हम निचोड़ लेंगे, निकाल लेंगे। ये देखिए पानी इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो samosa अच्छे नहीं बनेंगे। तो पानी को प्लीज़ आप निकाल लीजिए इस तरह से स्क्वीज़ करके। और ये देखिए इस फीलिंग को देखिए कितनी tasty यम्मी है। यहाँ पर samosa patti ले ली है हमने, ये देखिए घर पर बनाना भी मैंने बताया है। तो ये देखिए ये रेडीमेड मिलती है इस तरह की samosa patti, तो ये आप ले लीजिए और इसे आप हल्का गीला कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, उसके अंदर ही रखना। जितनी चाहे आप ये निकाल लीजिए पहले, नहीं तो ये कड़क हो जाती है और ये टूट जाती है। तो आप जितनी आपको रखनी है आप फिर से इसे फ्रीज़र में रख दीजिए और जब भी आपको यूज़ करना है सील पैक करके रखना है आपको इसे, नहीं तो ये सूख जाएगी।
अब यहाँ पर हमने मैदा ले लिया, इसकी स्लरी बना दी है थोड़ा पानी ऐड करके, और वो हमने पट्टी जो ली है समोसे की, इसे हमने कपड़ों में ही रखना है। हल्का गीला निचोड़ के ले लीजिए आप कॉटन का कपड़ा। इस तरह से आपको कॉर्न का शेप दे देना है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही आसान होता है ये keeme ka samosa. तो ये देखिए इस तरह से आपको बस कोन का शेप देना है और नीचे यहाँ पर जो हमने स्लरी बनाई थी वो इस तरह से हम लगा देंगे इसके ऊपर। और ये देखिए इसे हम इस तरह से इसके अंदर फीलिंग ऐड कर देंगे हम, जो हमने स्टफिंग बनाई है keeme की वो ऐड कर देंगे हम। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार बनी थी फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अब इस साइड से भी हम स्लरी लगा के और इसे बंद कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से बन जाता है। और ये इस साइड हम फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा keeme ka samosa बनकर रेडी है। दूसरा भी आप देख लीजिए, इस तरह से आपको बनाना है। ये देखिए बस आपको कोन की तरह इसे फोल्ड करना है और यहाँ पर स्लरी लगा लेनी है। और बस आपको जो स्टफिंग हमने keeme की बनाई है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और बस मैदे की स्लरी लगा लेंगे इस तरह से और बस फोल्ड कर देंगे हम कोन की शेप में। बस इसे फोल्ड करते जाना है, बहुत मज़ा आता है samosa बनाने में। तो ये देखिए इस तरह से बस हम फोल्ड करते जाएंगे और ये samosa खुद ब खुद बन जाएगा। ये देखिए आप भी इस तरह से बना लीजिए। सारे समोसे हमने इस तरह से बना लिए हैं। ये देखिए अब हमने इसके ऊपर एक टिश्यू रख दिया था और साइड में रख दिया था। और एक कढ़ाई में हमने गरम ऑयल कर लिया है। ये देखिए, तो ये देखिए इससे जल्दी से हम फ्राई कर लेंगे, नहीं तो ये कड़क हो जाती है पट्टी, तो ये फटने लगती है। तो ये देखिए बहुत ही पतली शीट होती है, ये बाहर की है इसके लिए। अगर घर पे हम बनाते तो इतनी जल्दी नहीं भी करो तो चलता है, क्योंकि वो नरम पट्टी बनती है और ये बाहर की हवा लगने से ही कड़क हो जाती है और फटने लगती है। तो ये देखिए हमें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है फ्रेंड्स, फुल फ्लेम पे नहीं। तो ये देखिए अलट पलट करके हमने सुनहरा लाल होने तक फ्राई कर लिया है। तो ये देखिए मालेगांव के स्पेशल keeme के samosa बनकर रेडी है। बाहर से बहुत ही crispy और अंदर से keeme की स्टफिंग बहुत ही tasty, बहुत ही यम्मी बने थे। तो मैं इसी तरह घर पर बना लेती हूँ, बहुत ही tasty बनते हैं। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।